Hello everyone, welcome to the channel EngineersPro. आज की क्लास में हम लोग करेंगे चैप्टर थ्री दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, exercise 3.3 क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड क्वेश्चन। चलते हैं सीधे बोर्ड पे। तो क्वेश्चन नंबर वन है, निम्न समीकरणों के युग्म को विलोपन विधि तथा प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। तो प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन वन का वन सॉल्व किया था, जिसमें मैंने डिटेल बताया था विलोपन विधि और प्रतिस्थापन विधि। आज की वीडियो में सेकंड क्वेश्चन हम लोग करेंगे। तो विलोपन विधि में क्या करते हैं, एक टर्म को एलिमिनेट करते हैं, या x या y को। कैसे करेंगे, आइए इसको सॉल्यूशन में हम लोग समझ लें। पहला इक्वेशन है three x plus four y equals to ten और सेकेंड है two x minus two y equals to two. आप पहले जाके प्रीवियस वीडियो क्वेश्चन वन का वन देख लें, तो आपको इजी हो जाएगा समझना, क्योंकि मैंने पिछले क्वेश्चन को बहुत ही डिटेल में बताया है। आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। तो इसमें हम लोग y टर्म को एलिमिनेट करेंगे। तो एलिमिनेट करने के लिए कोफिशिएंट को इक्वल करना पड़ता है, इक्वल मल्टीप्लाई या डिवाइड करके कर सकते हैं। इसको या तो समीकरण एक को दो से डिवाइड कर देंगे तो चार बटे दो, दो आ जाएगा, क्योंकि y का कोफिशिएंट टू है, या इसको डिवाइड करके। और सेकेंड ऑप्शन क्या है, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे दो से, तो ये क्या हो जाएगा, y का कोफिशिएंट दो दूना चार वाई हो जाएगा। और दोनों समीकरण को ऐड कर देंगे तो y टर्म क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। और यही विलोपन विधि है, मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में जाके एक्सप्लेन किया है, आप लोग पहले वो वीडियो देख लें। तो डिवाइड करना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, इसलिए इसको नहीं करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करके हम लोग करेंगे। आइए इसको कर लें। तो क्या करेंगे, इक्वेशन सेकेंड को दो से मल्टीप्लाई करके समीकरण वन में ऐड कर देंगे। क्या करेंगे, तो पहला समीकरण क्या हो जाएगा, three x plus four y equals to ten, और सेकेंड क्या हो जाएगा, दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो two x into two four x minus two y into two four y equals to four. अब दोनों को ऐड कर दीजिए, ऐड कर देंगे तो सिंबल क्या रहेगा, सेम रह जाएगा।
तो यहाँ four y four y cancel हो जाएगा, three x plus four x seven x equals to ten plus four fourteen. X बराबर क्या आ गया, fourteen by two, fourteen by seven equals to two. अब ये x का वैल्यू कोई भी समीकरण में रख देते हैं। आइए फर्स्ट वाले समीकरण में हम लोग रख देते हैं, तो क्या हो जाएगा, two x, two x minus two y equals to two. Two x, x का वैल्यू क्या है, two minus two y equals to two, four minus two y equals to two, two y को उस साइड भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, टू वाई इक्वल्स टू दो इस साइड आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, four minus two equals to two. तो y बराबर क्या हो जाएगा, two divided by two equals to one. तो ये विलोपन विधि से सॉल्व हो गया, x बराबर टू वाई बराबर वन। अब इसको प्रतिस्थापन विधि से कर लेंगे। प्रतिस्थापन विधि में हम लोग क्या करते हैं, फर्स्ट समीकरण से एक वेरिएबल से आइदर x और y का वैल्यू निकाल लेते हैं। आइए x का वैल्यू निकाल लें, तो क्या आ जाएगा, three x equals to ten minus four y, x equals to ten minus four y divided by three. अब यह x का वैल्यू सेकेंड इक्वेशन में पुट कर दीजिए, तो क्या है, two x minus two y equals to two, two into x का value ten minus four y divided by three minus two y equals to two. Three LCM हो जाएगा, दो से मल्टीप्लाई करिए, दस दूना बीस माइनस चार दूना आठ वाई माइनस थ्री एलसीएम, तो तीन दूना छः वाई इक्वल्स टू टू। अब क्या हो जाएगा, twenty minus minus eight y minus six y fourteen y, तीन को उस साइड भेज दीजिए, तो क्या हो गया, दो गुना तीन, ये क्या हो जाएगा, twenty minus fourteen y equals to six.
अब फोर्टीन वाई को उस साइड भेज दीजिए और सिक्स को इस साइड ले आइए। Twenty minus six equals to fourteen y, तो ये क्या हो जाएगा, fourteen equal to fourteen y, y equals to क्या हो जाएगा, fourteen divided by fourteen equals to one. Y का वैल्यू आ गया। अब ये y का वैल्यू इस समीकरण में रख देंगे तो x का वैल्यू आ जाएगा। आइए उसको रख लें, क्या हो जाएगा, x equals to ten minus four y, तो four into one divided by three, ये क्या हो जाएगा, ten minus four divided by three, क्या हो गया, six divided by three equals to two. तो दोनों मेथड से हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन थ्री है, इसको भी सेम पहले प्रतिस्थापन विधि से कर लेते हैं, विलोपन विधि से पहले कर लेते हैं। तो three x minus five y, four को उस साइड भेज दीजिए तो हो जाएगा इक्वल्स टू फोर। अब नाइन एक्स टू वाई को इस साइड ले आइए तो minus two y equals to seven. दो समीकरण आ गए। अब इसमें क्या करेंगे, यहाँ देखिए नाइन एक्स है, यहाँ थ्री एक्स है, तो समीकरण एक को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन एक्स आ जाएगा। कर लीजिए, नाइन एक्स माइनस पाँच तिया पंद्रह वाई इक्वल्स टू तीन चौका बारह। यह सेकेंड इक्वेशन है nine x minus two y equals to seven. अब इसको माइनस कर दीजिए तो minus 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 plus minus add कर देंगे, सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, minus fifteen y plus two y minus thirteen y equals to twelve minus seven, क्या आ जाएगा, फाइव। वाई बराबर क्या आ जाएगा, माइनस उस साइड जाएगा तो माइनस फाइव बाई थर्टीन। अब ये y का वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दीजिए तो x का वैल्यू निकल जाएगा। तो क्या है, three x minus five y, five y क्या है, minus five by thirteen equals to four. Three x क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस पच्चीस पच्चीस बट्टा तेरह equals to four, three x equals to four minus पच्चीस बटा तेरह, तेरह चौका बावन माइनस पच्चीस डिवाइडेड बाय थर्टीन। एलसीएम ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह में से पाँच गया सात, चार में से दो गया दो, सत्ताईस बट्टे तेरह। तो x बराबर क्या हो जाएगा, x बराबर सत्ताईस बट्टे तेरह और नीचे में ही डिवीजन में आएगा तो थर्टीन इंटू थ्री, तो आ गया सत्ताईस बट्टे उनचालीस। या तीन से डिवाइड कर सकते हैं तो तीन नंबर सत्ताईस, तेरह तिया उनचालीस, तो क्या आ गया नौ बट्टा तेरह। ये हो गया विलोपन विधि से। अब इसको प्रतिस्थापन विधि से भी सॉल्व कर लीजिए, दोनों मेथड से कह रहा है तो कर दीजिए बोर्ड को क्लीन। दोनों ही मेथड बहुत ही इजी हैं, बस आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, कोई भी मेथड होगा आप इजीली कर सकते हैं। अब सेकेंड में क्या करेंगे, सेम करेंगे जैसा प्रीवियस क्वेश्चन में हम लोगों ने ऑलरेडी प्रतिस्थापन विधि देख चुके हैं। Three x minus five y equals to four, three x equals to five y side चला जाएगा तो five y plus four, x equals to five y plus four divided by three. अब यह x का वैल्यू सेकेंड इक्वेशन में पुट कर दीजिए तो क्या होगा, नाइन एक्स, तो नाइन एक्स क्या हो जाएगा, five y plus four divided by three equals to two y plus seven. अब इसको सॉल्व कर लीजिए तो क्या हो जाएगा, तीन तिया नौ, तीन से मल्टीप्लाई होगा तो पाँच तिया पंद्रह वाई प्लस तीन चौका बारह equals to two y plus seven. Two y को इस साइड ले आइए तो fifteen y minus two y, बारह को उस साइड भेज दीजिए तो माइनस ट्वेल्व प्लस सेवन, ये क्या आ जाएगा, thirteen y equals to minus five, y equals to minus five by thirteen आ गया, सेम वैल्यू आ गया। अब इस वैल्यू को ये वाले इक्वेशन में पुट कर दीजिए, तो क्या आ जाएगा, फाइव वाई बराबर minus five by thirteen plus four divided by three. क्या हो गया, माइनस पच्चीस पच्चीस और ऊपर तेरह एलसीएम हो जाएगा थर्टीन, तो तेरह चौका बावन और डिवाइडेड बाय थ्री है, ये भी नीचे मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगा। ऊपर क्या आ गया, same fifty two minus twenty five twenty seven by thirteen into three, तीन नमा सत्ताईस, ये भी आ गया नाइन बाई थर्टीन। तो ये है सब्सटीट्यूशन मेथड, प्रतिस्थापन विधि। दोनों मेथड से कर लिया हम लोगों ने। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन फोर है x by two plus two y by three equals to minus one. अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो सिक्स एल सी एम आ गया, दो तिया छः तो ती थ्री एक्स प्लस तीन दूना छः तो दो दूना चार y equals to minus one, ये आ गया three x plus four y equals to minus six. अब सेकेंड इक्वेशन को भी सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो सेकेंड इक्वेशन क्या है, x minus y by three equals to three. ये क्या हो गया, एलसीएम ले लेंगे थ्री, तो three x minus y divided by three equals to three, ये आ जाएगा three x minus y equals to nine. तो दो इक्वेशन क्या क्या आ गए, three x plus four y equals to minus six, ये फर्स्ट इक्वेशन आ गया। सेकेंड इक्वेशन है three x minus y equals to nine. अब देखिए x का कोफिशिएंट सेम है, इसलिए इसमें मल्टीप्लिकेशन की ज़रूरत नहीं है, बस दोनों को सब्सट्रैक्ट कर दीजिए, तो minus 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 plus plus minus minus, x term eliminate हो गया, ये हो गया plus four y plus y, five y equals to minus six minus nine, नौ छः पंद्रह minus fifteen, y equals to minus fifteen divided by five.
ये आ गया माइनस थ्री। अब ये y का वैल्यू कोई भी इक्वेशन में पुट कर दीजिए, हम लोग सेकेंड इक्वेशन में ही पुट कर देते हैं। तो क्या है, three x minus y equals to nine, तो three x minus minus three equals to nine, तो three x minus minus plus three equals to nine, three x equals to nine minus three, ये हो जाएगा सिक्स। तो x बराबर six divided by three equals to two. तो y का वैल्यू आ गया माइनस थ्री, x का वैल्यू आ गया टू। ये हम लोगों ने देखा विलोपन में विधि, एलिमिनेशन मेथड। अब इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी कर लेंगे, तो आइए इसको कर लेते हैं। बोर्ड को क्लियर कर दीजिए। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, इसके लिए सेकेंड इक्वेशन से हम लोग y का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो क्या है, three x minus y equals to nine, तो y को उस साइड भेज दीजिए, तो three x minus nine equals to y. अब ये y का वैल्यू ये वाले समीकरण में पुट कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा, three x plus four y equals to minus six, three x plus four into y का वैल्यू क्या है, three x minus nine equals to minus six, three x plus तीन चौका बारह एक्स माइनस नौ छः का छत्तीस इक्वल्स टू माइनस सिक्स। तो क्या है, three x plus twelve x क्या हो जाएगा, फिफ्टीन एक्स इक्वल्स टू छत्तीस उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा माइनस सिक्स। ये आ गया fifteen x equals to thirty, x equals to thirty divided by fifteen equals to two, x का वैल्यू आ गया टू। अब ये x का वैल्यू इसी समीकरण में पुट कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा, three x minus y equals to nine, x का वैल्यू टू है तो तीन दूना छः minus y equals to nine, y उस साइड चला जाएगा तो six minus nine equals to y, तो y बराबर आ गया माइनस थ्री। क्लियर है? तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन का कंप्लीट सॉल्यूशन। दोनों मेथड मैंने बेसिक से बताया है, आप लोग को कहीं भी दिक्कत है तो कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए थैंक यू।